एक तरफ जहां भारत ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और भारत का ई रुपया एक मिलियन डेली ट्रांजैक्शन को पार कर चुका है, जानेंगे ये भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है। तो वहीं दूसरी तरफ WTO में भारत अकेला भिड़ गया है। इन्वेस्टमेंट की बात यहां पर नहीं करोगे, WTO में ये ऐतिहासिक पल देखने को मिल रहा है। क्या WTO भारत जैसे देशों को फंसाने की कोशिश कर रहा है और आखिर WTO का ये एग्रीमेंट क्यों भारत के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक समय अचानक से ना दुनिया में हलचल मच गई। क्यों हलचल मच गई? क्योंकि करेंसी का एक नया फॉर्म सामने आ गया। और करेंसी का ये फॉर्म था क्या, तो आपको बता दें ये फॉर्म था बिटकॉइन, एक डिजिटल करेंसी, एक ऐसी करेंसी जो फिजिकल नहीं थी, जिसको कंप्यूटर कोड भी कहा जाता था, कि इस तरीके से आराम से पेमेंट हो रहा था। पर कहा गया कि बहुत जल्दी दुनिया में बिटकॉइन छा जाएगा, दुनिया में यही करेंसी इस्तेमाल होने लगेगी। पर कई सारे देशों ने बिटकॉइन के ऊपर बैन लगा दिया। कई सारे देश हैं जो अपने देश में बिटकॉइन को अनुमति देते हैं, जैसे अभी अर्जेंटीना ने एक निर्णय लिया था और अर्जेंटीना ने बिटकॉइन को हाँ कर दिया, लेकिन भारत ने बिटकॉइन को ना किया। अब ये एक बात तो जरूर है कि आने वाला समय डिजिटल करेंसी का है। बैन क्यों किया गया? तो एक तो बिटकॉइन की ओरिजिन का कुछ पता नहीं चल रहा था, इसके ऊपर कोई नियम कानून, कोई बैंक, कुछ ऐसा कुछ भी नहीं। जैसे हमारे देश में क्या है कि बैंक है, बैंक के ऊपर आरबीआई है, आरबीआई के ऊपर सरकार है, जिम्मेदारी और जवाबदेही लेने के लिए कोई है, पर बिटकॉइन के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इस वजह से बिटकॉइन एक खतरनाक करेंसी का रूप भी ले रही थी। भारत सरकार ने 2022 में ही एक बड़ी घोषणा की और इस घोषणा के तहत भारत सरकार ने कहा कि हम लाएंगे अपनी currency, central bank digital currency CBDC। ये इसका टेक्निकल नाम है, जिसे साधारणतः लोग क्या कहते हैं, E-rupee कहते हैं। अब भारत सरकार ने 2022 में इसे लॉन्च भी कर दिया। लॉन्च किया, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी पूरी जनता को बांट दिया, आप भी चलाओ आप भी चलाओ, ऐसा नहीं है। पहले इसे एक पायलट प्रोजेक्ट की तरह लॉन्च किया गया 2022, और 2022 में देखा गया कि दिसंबर महीने तक 25,000 का डेली ट्रांजैक्शन करके देखा गया। अब पहले इन्होंने क्या किया, कुछ बैंकों को चुना, HDFC bank, IDFC first bank, Kotak Mahindra bank, IDBI bank, और इनको कहा कि तुम अपने एम्प्लॉय को एक वॉलेट दो और इन वॉलेट में सीबीडीसी होगी, यानी कि ई रुपया होगा, और इस डिजिटल करेंसी को उन्हें बोलो इन्हें ट्रांजैक्शन करने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए। और एक बार ये इस्तेमाल करने लगेंगे तो कमी पता चल जाएगा। अगर बहुत बड़े वॉल्यूम में ये होता है, बहुत बड़ी संख्या में इसका ट्रांजैक्शन होता है, तो क्या हम इसे हैंडल कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, कौन कौन सी समस्याएं आती है। तो इन्होंने यही काम किया। जो पांच बैंकों को चुना गया, उन पांच बैंकों ने अपने एम्प्लॉय को ये सीबीडीसी के वॉलेट देने शुरू कर दिए और कहा E-rupee में ट्रांजैक्शन करना शुरू कर दो। और आपको बता दें, हुआ ये कि पायलट प्रोजेक्ट के ही तहत, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ India ने अपना एक टारगेट सेट करके रखा था कि हम इस साल के अंत तक, 2023 की बात है, कम से कम एक मिलियन डेली का ट्रांजैक्शन कर लेंगे, और इस मामले में ये सफल भी हो गया है। अब इसका क्या मतलब है? इसका सबसे बड़ा मतलब ये है कि आने वाले समय में डिजिटल करेंसी ही इस्तेमाल होने लगेगी। अब आपके मन में बहुत सारा ख्याल आएगा, डिजिटल करेंसी और फिर नॉर्मल करेंसी में अंतर क्या होगा? कोई अंतर नहीं है, बस अंतर यही है कि नॉर्मल करेंसी फिजिकल भी है, यानी कि नोट वगैरह then लेन हाथों से कर सकते हैं। ये क्या है? ये एक डिजिटल फॉर्म है, मतलब कि आप चाहें तो सौ रुपए के डिजिटल पेमेंट करके एक सौ रुपए का फिजिकल नोट भी ले सकते हैं। मतलब साधारण भाषा में कहें तो मान्यता एकदम वैसी ही है जैसी मान्यता फिजिकल नोट की है। यहाँ तक कि भारत सरकार तो स्विफ्ट से भी बात कर रही है। स्विफ्ट मतलब अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए जो संस्था है उससे भी बात कर रही है कि हमारी डिजिटल करेंसी में अगर पेमेंट होता है तो क्या-क्या दिक्कत है, क्या-क्या नियम है और क्या हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। यानी कि भारत इसे बहुत बड़े पैमाने पर ले जाने के लिए सोच रहा है, स्विफ्ट तक इसे पहुंचाने की बात हो रही है। और आपको बता दें, जो लोग ये सोचते हैं कि ये सफल नहीं होगा, तो ऐसा ही सोचा जा रहा था यूपीआई को लेकर, और अभी क्या है, यूपीआई बहुत ही ज्यादा फेमस हो चुका है और ये अभी आप देखेंगे बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी आने वाले समय में सीबीडीसी का ही समय होने वाला है। खैर, भारत जहां एक तरफ बहुत तेजी से अपना रूप बदलता जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ डब्ल्यूटीओ में एक बड़ी साजिश रची जा रही है। अब इसे आप कुछ लोग साजिश मान सकते हैं और कुछ लोग मान सकते हैं कि नहीं, ये नियमों के तहत आना चाहिए। पर अभी दुनिया का सबसे बड़ा सच क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा सच है जो ये बड़ी-बड़ी संस्थाएं हैं ना, इन बड़ी-बड़ी संस्थाओं में कुछ एक देश हैं जिनके हाथ पर चाबी है और वो जैसे कसना चाहते हैं उस चाबी को वैसे ही कस देते हैं। अभी डब्ल्यूटीओ में क्या हुआ है, करीब करीब बड़ी संख्या में सदस्य देशों का कहना है कि जो इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट को भी डब्ल्यूटीओ के दायरे में लाओ। अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हो गया कि कोई भी इन्वेस्टमेंट हुआ और उस इन्वेस्टमेंट में कुछ गड़बड़ी हो गई, कुछ पंगे शुरू हो गए, कोई ट्रीटी का उल्लंघन हो गया, तो वो चीज डब्ल्यूटीओ में जाएगा। इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी नियम बनाए जाएंगे, जैसे व्यापार के लिए नियम है, आप इतना तक सब्सिडी दे सकते हो, इससे ज्यादा सब्सिडी नहीं दे सकते हो। डब्ल्यूटीओ में बहुत सारे नियम हैं, तो वैसे ही इन्वेस्टमेंट के ऊपर भी नियम बनेंगे। अब ये देखिए भारत के लिए क्या था, भारत के लिए एक बड़ी प्रॉब्लम है। भारत ने इस प्रस्ताव का सीधे सीधे विरोध कर दिया। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। भारत ने कहा कि ये कैसा है, एक तो आपके जो पुराने नियम है उससे ये कहीं भी मेल खाता हुआ नहीं दिख रहा है कि इन्वेस्टमेंट को हम इस दायरे में लाएं। आज तक क्या इसके विषय में नहीं सोचा गया था, अब जाकर आप इसे ला रहे हैं। आपके डब्ल्यूटीओ के पास पहले ही इतने सारे काम हैं और इतने सारे लफड़े पड़े हुए हैं जो अभी तक हल नहीं हुए हैं। ये इन्वेस्टमेंट को यहाँ लाने का कोई मतलब नहीं बनता है और ये एकदम से तय करने के बाद विचार पूछने का भी कोई मतलब नहीं बनता है। भारत ने यहाँ विरोध कई कारणों से किया। आप समझ लीजिए, अगर इन्वेस्टमेंट को डब्ल्यूटीओ की कैटेगरी में रखा जाता है तो फिर उसकी चाबी कुछ देशों के हाथ में चली जाएगी और ये कुछ देश तय करने की कोशिश करेंगे किस देश को इन्वेस्टमेंट कितना मिले और किस देश को इन्वेस्टमेंट कितना नहीं मिले। यही वजह है कि भारत चाहता है कि इन्वेस्टमेंट को स्वतंत्र रखा जाए, डब्ल्यूटीओ से बाहर इसके बारे में बात किया जाए, डब्ल्यूटीओ के अंदर इसके बारे में बात नहीं किया जाए। ये भी साफ है, जब इन्वेस्टमेंट होता है तो उसके साथ ट्रीटी साइन होती है और ट्रीटी के आधार पर चीजें चलती है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।